हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मटर पुलाव। रेसिपी शुरू करने से पहले सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक और कमेंट करना ना भूलें और नीचे जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें। मटर पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। पैन में हम आधा कप ऑयल डालेंगे और ऑयल को थोड़ा गर्म करेंगे। जब ऑयल हमारा थोड़ा गर्म हो जाए तो हम उसमें गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाले में आप स्टार अनीस, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और ज़ीरा ले सकते हैं और ये सब डाल के उसे थोड़ी दो मिनट के लिए पकाएँ। ज़्यादा नहीं हमें फ्राई करना है, थोड़ा पकाना है और उसे चलाते रहना है। अब हमारा गरम मसाला हो गया है। अब अब इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को मैंने लंबा लंबा काट के रखा हुआ है और प्याज डालकर हमें इसको ब्राउन होने तक अच्छे से पकाना है और चलाते रहना है इसको बीच बीच में। पुलाव सर्दियों में हर घर में ज़्यादातर बनती है और इसको बहुत पसंद करते हैं सब लोग। देखिए हमारी प्याज हो गई है और अब ये ब्राउन होने वाली है। हमें इसको अच्छे से चलाते रहना है जिससे कि ये जले नहीं। हमें ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करनी है। अब हम इसमें सौंफ, अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये पेस्ट मैंने बना के रखा हुआ है, इससे बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है और बहुत अच्छा फ्लेवर आता है सौंफ का। इसके डालकर थोड़ा सा पानी डालेंगे हम, जिससे कि वो अच्छे से मिक्स हो जाए और फ्राई हो जाए। हमें इसे डाल, पानी डालकर अच्छे से मसाले को भून लेना है। हमारा मसाला भुन गया है अच्छे से। अब इसमें हम मटर डालेंगे। आ, मटर मैंने एक बड़ा कप लिया है, आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने अपने राइस जितना लिया है उसके अकॉर्डिंग डाली है, मुझे इतनी पसंद है, आप ज़्यादा डाल सकते हैं। हमें मटर डाल के अच्छे से भून लेना है मसाले को और उसके बाद हमें उसमें हरी मिर्च, दो या तीन हरी मिर्च लेनी है और आधा कप हमें टमाटो लेने हैं, टमाटर जो कि मैंने चॉप कर के रखे हुए हैं पहले से, उसे डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है और मिर्च का अचार डाल लेना है। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बट ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो आप डालें, वरना आपकी मर्ज़ी है, नहीं डालें तो भी अच्छा रहेगा फ्लेवर। उसके बाद उसमें नमक डालना है, नमक डाल के अच्छे से भूनना है और पानी डाल देना। मैंने इसमें चार कप पानी डाला है और पानी डालकर हमने लिड से इसको ढक देना है और पानी को अच्छे से पकने देना है। ये मैंने चावल लिए हैं दो कप। दो कप चावल को मैंने पंद्रह मिनट के लिए भिगा के रखा हुआ था। देखिए अब हमारा जो पानी है वो अच्छे से पक गया है मसाले में। अब इसमें हम चावल डालेंगे भीगे हुए और हमें सारे चावल अच्छे से डाल के इसको चला लेना है। अब हमें चावल को ढककर अच्छे से पका लेना है। हमें इसके लिए पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगेगा। हमें पंद्रह से बीस मिनट इसको पकाना है। लीजिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आपकी मटर पुलाव बनकर रेडी है। ये बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। आप इसे प्लीज़ घर में ट्राई कीजिएगा। ये बहुत इजी और टेस्टी रेसिपी है। आप इसको अपने गेस्ट के सामने भी सर्व कर सकते हैं, स्पेशली जो वेजिटेरियन फ्रेंड्स हैं आपके, उनके लिए आप ये बहुत अच्छी रहेगी। आप इसको ट्राई कीजिएगा।
और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।